जम्मू कश्मीर में विधानसवा चुनाव को लेकर सामनी आया नया अप्टेट जाने कब गोशितोंगी तारीकें जम्मू कश्मीर में विधानसवा चुनाव को लेकर एक बड़ी जानकारी सामनी आई है 20 अगस्त के बाद चुनाव की तारीकों का एलान हो सकता है मीडिया रिपोर्ट में सूत्रों के आधार पर ये संभावना जदाई गई है आपको बतादे कि दिजम्म 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर में विधान सवा चुनाव 30 सितम्म 2024 तक संपन कराने का आदेश दिया था वहीं चुनाव आयुग ने वोटर्स लिस्ट को अपटेट करने के लिए भी 20 अगस्त तक का समय निर्धारित किया है इसलिए इस बात की पूरी संभावना है कि 20 अगस्त के बाद जम्मू कश्मीर चुनाव की तारिक घोशित हो जाएंगी मुख्य चुनाव आयुग तुर राजी उप्वान ने हाल ही में जम्मू कश्मीर का दोरा भी किया है इस दोरान उन्होंने जम्मू कश्मीर में जल से जल चुनाव कराने के लिए प्रतिवदता जटाई है इसके साथ ही जम्मू कश्मीर में बढ़ती आतंकी घटनाव को लेकर मुखे चुनाव आयुक्त ने साफ शब्दों में कहा था कि जम्मू कश्मीर में कोई भी अंदरूनी या बहारी ताकत अगर से सोचते हैं कि वो दखरंदाजी का चुनाव को टालने के लिए हमें मजबूर कर सकते हैं तो मैं साफ दौर पर उसे कहना चाहता हूँ कि उनके इस मनसूवे को हम कभी पूरा नहीं होने देंगे आपको बता दे किसे पहले जम्मू कश्मीर में साल 2014 में विधान सवा चुनाव हुए थे इस चुनाव में किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला था तब बीजेपी और मेबुवा मुफ्ती की प्यूपल्स डेमो क्रिटिक पार्टी ने मिलकर सरकार बनाई थी इसके बाद साल 2018 में बीजेपी ने पीजेपी से गटवंदन तोड लिया था और सरकार गिर गई थी सरकार गिरने के कुछ समय बाद 5 अगस्त 2019 को केंदर की नरिंदर मुदी सरकार ने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 खत्म कर दिया था और जम्मू कश्मीर को दो केंदर शाश्र प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लदाक में बांट दिया गया था